2019 में बीजेपी के चुनावी प्रचार का मुख्य थीम बना मैं भी चौकीदार। तो वहीं 2024 में ऐसा लगता है कि मैं भी Modi Ka Parivar बीजेपी के चुनावी कैंपेन का सेंटर स्टेज ले लेगा, क्योंकि जिस तरह से lalu yadav ने इंडिया ब्लॉक के मंच से प्रधानमंत्री Modi के परिवार पर हमला बोला और इस हमले के बाद हम देख रहे हैं कि इसका जवाब खुद प्रधानमंत्री Modi ने बिना नाम लिए तेलंगाना से दिया और कहा कि 140 करोड़ की जो जनता है भारत की वो उनका परिवार है और उन्होंने घर छोड़ा भारत के सपने के लिए, युवाओं के लिए, इस देश को बदलने के लिए। और जाहिर तौर पर उसके बाद से हम देख रहे हैं कि किस तरह से बीजेपी ने एक बड़े कैंपेन के तौर पर इसको शामिल किया है और इस कैंपेन के तहत हम देख रहे हैं कि लगातार जो है बीजेपी के जो बड़े हैंडल्स हैं उनके नाम जो हैं उसके आगे ये देखा जा रहा है कि मैं भी Modi Ka Parivar जुड़ गया है। तमाम केंद्रीय मंत्रियों ने, बीजेपी के वरिष्ठ अधिकारियों ने, वरिष्ठ पदाधिकारियों ने, पार्टी के आला नेताओं ने और साथ ही साथ अब लाखों की संख्या में कार्यकर्ताओं ने भी अपने सोशल मीडिया हैंडल्स में ये जोड़ना शुरू कर दिया है, मैं भी Modi Ka Parivar. और इस तरह से देखा जाए तो विपक्ष बनाम सरकार के बीच की जो राजनीतिक लड़ाई है, जो 2024 के चुनावी जंग की हम कहें कि एक तरह से शुरुआत है, उस शुरुआत का कुछ इस तरह से एक तरह से आगाज जो है वो देखा जा रहा है और लड़ाई सोशल मीडिया से मीडिया और ख़ासतौर पर देखिए तो जनमानस के बीच उतरती नजर आ रही है। पीएम Modi लगातार विपक्ष के परिवारवाद पर हमला बोलते रहे हैं और इसी परिवार पर हमला बोलने के क्रम में ये देखा गया है कि लगातार वो उन परिवारों को, राजनीतिक परिवारों को टारगेट करते रहे हैं जो कि सत्ता में एक के बाद एक जनरेशन में शिफ्ट होते रहे हैं, खासतौर पे पार्टियां शिफ्ट होती रही हैं और इसी क्रम में उन्होंने आरजेडी को भी कई बार निशाने पर लिया है और यही दरअसल आरजेडी को चुभता रहा और खुद lalu yadav ने जिस तरह से जवाब देते हुए Modi को और उनके परिवार को टारगेट करने की कोशिश की, वो दरअसल एक बड़े राजनीतिक तूफान को खड़ा कर चुका है, क्योंकि उस वक्त जो गांधी मैदान का मंच था उस पर lalu yadav के साथ साथ जो है तमाम इंडिया गठबंधन के अन्य नेता भी मौजूद थे, स्वयं राहुल गांधी मौजूद थे। और उसके बाद से लेकर अब तक देखा जाए तो विपक्ष बनाम सरकार के बीच की जो राजनीतिक लड़ाई है वो दरअसल परिवार पर केंद्रित है। और लगातार बीजेपी के प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये देखा गया कि किस तरह से बीजेपी ने अपने तमाम जो एक तरह से एलिगेशंस हैं वो परिवारवाद के खिलाफ लगाए और साफ तौर पर कहा कि प्रधानमंत्री Modi जो हैं वो किस तरह से दरअसल अपने परिवार में तमाम उन लोगों को शामिल करते हैं, चाहे वो जवान हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो अन्य लोग हों। बात जो है कहीं ना कहीं दिवाली की भी एक तरह से जिक्र में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आई कि दिवाली का जो दिन होता है तो पीएम बॉर्डर पर जाते हैं और जवानों के साथ अपनी दिवाली मनाते हैं। तो अपने आप में देखिए तो ये समूचा दरअसल बीजेपी बनाम खास तौर पर विपक्ष के बीच जो 2024 की चुनावी लड़ाई है उसके सेंटर स्टेज में देखें तो मैं भी Modi Ka Parivar एक तरह से आगे बढ़ता दिखाई दे रहा है। और देखते हैं आगे विपक्ष की तरफ से इसका क्या जवाब आता है और किस तरह से सरकार, सत्ता बनाम विपक्ष में ये दरअसल चुनावी जंग आगे बढ़ती हुई नजर आती है। पुलिस विकास राय के साथ मधुरेंद्र कुमार, न्यूज़ नेशन।